Welcome back to my YouTube channel. Guys, आप मेरे टेबल पे आप बोर्ड देख रहे होंगे, ये एचपी का मदरबोर्ड है जो कि मेरे पास नो पावर के केसेस में रिसीव हुआ है। और यहाँ पर देख सकते हैं इस पर आयो पे काफ़ी अच्छे से किसी ने काम किया है, बायोस भी काफ़ी अच्छे से काम किया है और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं इस पर भी काफ़ी अच्छे से काम किया है। चलिए पहले इसका Part Number बता देता हूँ आपको। D A zero P A H M B eight F zero revision इसका एफ वर्जन है। सबसे पहले इसका हम सीपीयू देख लेते हैं कि सीपीयू कौन सी जनरेशन का लगा हुआ है। चलिए चलते हैं हमारे डेस्कटॉप की तरफ और देखते हैं इसका सीपीयू कौन सी जनरेशन को बिलोंग करता है। एक बार एसआर नंबर इसका सर्च कर लेते हैं, S R K zero five, S R K zero five. Intel core i five eleven generation का इसमें सीपीयू लगा हुआ है, यानी कि ये जो मदरबोर्ड है वो कहीं ना कहीं 11 जनरेशन का बोर्ड है। तो आज हम देखेंगे कि 11 जनरेशन के मदरबोर्ड को कैसे रिपेयर किया जाता है। पहले इसकी एक्चुअल कंडीशन हम देख लेते हैं, इसमें अभी कंडीशन क्या है, क्योंकि मुझे बताया गया है नो पावर का केसेस है। तो चलते हैं हमारे मदरबोर्ड की तरफ और एक बार देखेंगे कि नो पावर के केसेस में किस तरीके से बोर्ड को रिपेयर करना चाहिए। तो जैसा कि मैं बताता हूँ आप लोगों को कि जब भी नो पावर का केसेस आए तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ता है, तो ये जितनी भी कॉइल आपको नज़र आ रही हैं इन पर क्या करना होता है, एक बार इम्पीडेंस लेवल पे आपको चेक करना पड़ेगा कि कहीं शॉर्टिंग तो नहीं है। फ़िलहाल मैं आपको पहले इसकी एक्चुअल कंडीशन दिखा देता हूँ। मैंने यहाँ पे डीसी कनेक्ट कर लिया है, डीसी जैक को लगा लिया है और यहाँ पर ये मेरा ऑन ऑफ भी लगा हुआ है। और एक बार डीसी और कनेक्ट करूँगा ताकि हम देख सकें कि एक्चुअल में इस मदरबोर्ड में अभी कंडीशन क्या है। जहाँ से ये बोर्ड आया है उनका कहना है कि ये नो पावर के केसेस में बोर्ड है, मतलब अभी बोर्ड ऑन नहीं हो रहा है। मैंने यहाँ पे डीसी कनेक्ट कर ली है और साथ ही साथ मैं डीसी का ये प्लग भी कनेक्ट कर लेता हूँ। आप मेरे डीसी को देखते रहिए। आपने देखा ज़ीरो ज़ीरो नाइन। मैं एक बार बोर्ड को यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर एलईडी का जो इंडिकेटर है वो कहीं ना कहीं जलता हुआ नज़र आ रहा है। चलिए मैं इस पावर बटन को एक बार प्रेस करता हूँ।
आपने देखा, ठीक है, 74 के करीब गया, 76 के करीब, 74, 76, यानी कि बोर्ड ट्रिगर तो हो रहा है लेकिन आ, मतलब 74, 76 के अराउंड में ये बोर्ड ऑन होता है और ऑफ हो जाता है। तो चलिए पहले इसका स्कीमेटिक डाउनलोड कर लेते हैं और देख लेते हैं क्या हमें इसका स्कीमेटिक मिलता है, क्योंकि आ, मैंने इसको थोड़ा सा सर्च किया था, मुझे इसका स्कीमेटिक ना ही बोर्ड व्यू कुछ अवेलेबल हुआ नहीं था। बाकी एक बार चलते हैं हमारे गूगल की तरफ और देखते हैं क्या स्कीमेटिक अवेलेबल है या नहीं। इसका पार्ट नंबर डाल लेता हूँ एक बार, DA0PAHMB8F0। आगे लिखना चाहें तो लिख सकते हैं आप यहाँ पे, स्कीमेटिक अगर होगा तो ज़रूर मिलेगा। ठीक है, यहाँ पर हमें कुछ क्या मिला है, एक बार पार्ट नंबर मैच कर लेता हूँ, DA0PA। अच्छा, ये मॉडल अलग है, ये थोड़ा सा अलग हो गया मॉडल। हमारा जो मॉडल था वो कहीं ना कहीं क्या था, DA0PAHMB8F0। ठीक है, स्कीमेटिक यहाँ पे टाइप किया और देखते हैं क्या। ठीक है, ठीक है, नहीं स्कीमेटिक तो इसका अवेलेबल है नहीं। एक बार यहाँ पर सर्च कर लेते हैं। इसे थोड़ा सा इस इमेज पर क्लिक करने से क्या आइडिया हो जाता है कि इससे रिलेटेड भी अगर कोई स्कीमेटिक होगा तो वो आपको यहाँ पर शो कर देगा, यानी कि इसका स्कीमेटिक तो मिला नहीं। बोर्ड व्यू देख लेते हैं एक बार, क्या बोर्ड व्यू अवेलेबल है। और बायोस है, और एक बार इसको इमेज क्लिक करके देख लेते हैं। ठीक है, कई बार बोर्ड व्यू होता है तो इमेज में भी हमें नज़र आ जाता है, इसलिए इमेज पर भी क्लिक करके देखना चाहिए। ठीक है, ठीक है, ओके। यहाँ पर एक पीडीएफ है DA7, अच्छा ये हमारा मॉडल नहीं है। ठीक है, यानी कि इस मदरबोर्ड का ना तो स्कीमेटिक है ना तो इसका बोर्ड व्यू है। अब बोर्ड व्यू नहीं है, स्कीमेटिक अवेलेबल नहीं है।
अब इस तरह के बोर्डों को कैसे आप रिपेयर कर सकते हैं बिना स्कीमेटिक के, बिना बोर्ड व्यू के, मैं आपको बता दूं बता दूं आपको, जब भी आपके पास बोर्ड आता है रिपेयर के लिए, अगर उसका स्कीमेटिक नहीं है अवेलेबल और ना ही बोर्ड व्यू है अवेलेबल, तो आप इस सिचुएशन में किस तरीके से रिपेयर करेंगे, चलिए मैं आज आपको बताऊंगा। सबसे पहले आपने देखा कि बोर्ड जो है हल्का सा ऑन हो रहा है और ऑफ हो जा रहा है, यानी कि सबसे पहले हमें क्या लेना होगा, कहीं ना कहीं किसी कॉइल पर शॉर्टिंग तो नहीं है, इसके इम्पिडेंस एक बार ले लेते हैं। चलिए सभी के इम्पिडेंस ले लेते हैं। एक बार मल्टीमीटर को मैं कनेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ मैंने मल्टीमीटर कनेक्ट कर लिया है और एक एक करके हम डायोड मोड पे इसके क्या करेंगे, इम्पिडेंस ले लेंगे। ठीक है, मैंने डायोड मोड पे मल्टीमीटर को सेट किया है। आप मेरे मल्टीमीटर की तरफ देखते रहिएगा और हर एक कॉइल पे देखते रहिएगा। ये एकदम परफेक्ट है, ठीक है, ये भी एकदम परफेक्ट है, ये भी ठीक है, और यहाँ पर भी एक कॉइल है, ये भी ठीक जा रही है, मतलब ठीक, लो वैल्यू नहीं है। यहाँ पर भी ये भी आपको एकदम परफेक्ट नज़र आ रहा है, यहाँ पर भी ठीक है। ऑल ओवर कहीं पर भी मुझे इसमें अभी फ़िलहाल शॉर्टिंग नज़र नहीं आई है। यहाँ पर फिर मैं डिस्कस करना चाहता हूँ कि मुझे जनरेशन मैटर नहीं करता, चाहे 11 हो, 12 हो, फर्स्ट जनरेशन हो, ठीक है। बस आपको ये ध्यान रखना है कि कोई सी भी जनरेशन का बोर्ड आए उसमें आपको ये ध्यान रखना है कि सबसे पहले क्या हमें बनाना है, सभी सप्लाइयाँ, जितने भी ये कॉइल्स हैं या कॉइल्स के अलावा जो छोटे-छोटे एल डी ओज लगे होते हैं उनकी भी आपको सप्लाइयाँ बनानी होती है सबसे पहले। ये सब बनाने के बाद आपको जाना पड़ता है आपको सिग्नल लेवल पे या डेटा लेवल पे। अगर आप पहले सप्लाइयाँ बना लेते हैं तो आपका क्या होगा, सप्लाई से रिलेटेड जो भी फॉल्ट होगा तो वो आपका सप्लाई में ही सॉल्व हो जाएगा। अगर सप्लाई का क्लियर कर लिया आपने तो फिर आपको जाना पड़ेगा सिग्नल लेवल पे। तो अब जैसा कि मैंने आपको बताया, इसका ना तो स्कीमेटिक है ना ही बोर्ड व्यू है, तो हम कैसे रिपेयर करेंगे 11 जनरेशन को के बोर्ड को विदाउट स्कीमेटिक।
सबसे पहले ये जितनी भी कॉइल हैं, आपको ये देखना है कि इतनी जो भी कॉइल है, सबसे पहले आपने नॉर्मली देखा होगा हर एक बोर्ड में क्या सीक्वेंस रहता है। 19 बनती है, 19 के बाद आपकी स्टैंड बाई बनती है, स्टैंड बाई के बाद आपकी रैम बनती है, रैम के बाद आपकी जो 11 जनरेशन के बोर्ड हैं उनमें क्या होता है, रैम बनने से पहले ही आपकी 1.8 और 1 वोल्ट ऑलवेज ये पहले ही बन जाती है। यानी कि स्टैंड बाई बनी 1.8 और 1 वोल्ट ऑलवेज आपको ये पहले ही बनकर तैयार मिलेगी। तो अब ये 4 वोल्ट ऑलरेडी पहले ही बन के तैयार हो गई हैं। VCCS से बनाइए, फिर आप कोर बनाइए, यहाँ हो जाता है आपका सप्लाई से रिलेटेड जो भी सप्लाई से रिलेटेड जो भी आ, मतलब सप्लाई की रिक्वायरमेंट है वो पूरी हो जाती है कोर तक। तो आपने अभी यहाँ पर देखा, मैं एक बार फिर से यहाँ कनेक्ट करूँगा डीसी को, और यहाँ पे आप देखिएगा, यहाँ पे बोर्ड की जो कंडीशन है वो आप ध्यान से देखिएगा। मैंने डीसी कनेक्ट कर दिया और मैं बोर्ड को ऑन कर रहा हूँ। बोर्ड ऑन हुआ और यहाँ पे एलईडी भी देखिए, बोर्ड ऑन हुआ और ऑफ हो गया। यानी कि इस तरह के बोर्ड को क्या कहा जाता है, ट्रिपिंग। ट्रिपिंग मतलब बोर्ड ऑन होके ऑफ हो रहा है। बोर्ड अगर ऑन होके ऑफ हो रहा है तो मैं आपको बता दूं, इस तरह के केसेस को रिपेयर करने के लिए आपके पास अच्छे टूल्स होने चाहिए, तभी आप इस तरीके के केस रिजॉल्व कर पाएंगे। अगर अच्छे टूल हैं तो ही आप इस तरह के केसेस को सॉल्व कर सकते हैं, या फिर आपके पास अच्छा खासा एक्सपीरियंस होना चाहिए। चलिए, अगर आपके पास अच्छे टूल नहीं है, अच्छा एक्सपीरियंस नहीं है, तो मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आप बोर्ड को रिपेयर कर सकते हैं। तो आज इस बोर्ड को हम रिपेयर करेंगे। तो यहाँ पे अब मुझे लेना पड़ेगा हेल्प किसकी, डीएसओ की। डीएसओ की हेल्प से क्या करेंगे, हमें ये देखना है कि जितनी देर में, फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ कनेक्ट किया 56 किया, इस 56 जहाँ 56 तक गया उस उतनी बार में मुझे ये कॉइल चेक करनी है, ये कॉइल चेक करनी है, ये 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 तमाम जितनी भी कॉइल है, मुझे ये डायग्नोज करना है कि कौन कौन सी सप्लाई बन रही है। अगर मेरा सप्लाई से रिलेटेड नहीं फॉल्ट है तो फिर हम देखेंगे क्या नेक्स्ट लेवल है। अगर मेरा सप्लाई से रिजॉल्व हो जाता है तो फिर इसका मतलब है सप्लाई में दिक्कत है। अच्छा, मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि जब भी आपके पास ट्रिपिंग का केस आए, यानी कि ऑन होके ऑफ आए, इसके दो रीज़न हो सकते हैं। या तो कोई सप्लाई मिसिंग या कोई पावर गुड मिसिंग या फिर आपकी बायोस का डेटा करप्टेड, या फिर आपकी कहीं ना कहीं शॉर्टिंग। इन चार पांच पॉइंटों में से अगर आप लेकर चलेंगे तो कहीं ना कहीं आप बोर्ड बना पाएंगे। चलिए देरी ना करते हुए हम चेक करते हैं स्टेप बाय स्टेप कि हमारी कौन-कौन सी सप्लाई बन रही है और कौन-कौन सी नहीं। इसके लिए मुझे डीएसओ कनेक्ट करना पड़ेगा। डीएसओ एक बार कनेक्ट कर लेता हूँ। चलिए मैंने डीएसओ कनेक्ट कर लिया है और डीएसओ में मैंने कुछ सेटिंग की है। याद रहे, जब भी ट्रिपिंग का केस या कोई सप्लाई बनकर गिर रही है उसके लिए आपको डीएसओ की सेटिंग आनी चाहिए। अगर वो सेटिंग आती है तभी आप इस तरह के केसेस को रिजॉल्व कर पाएंगे। चलिए मैंने डीएसओ यहाँ पर कनेक्ट कर ली है और डीएसओ में कुछ सेटिंग कर ली है। याद रहे, जब भी इस तरह के केसेस आते हैं आपके पास ट्रिपिंग से रिलेटेड या नो डिस्प्ले के केसेस, तो आपको डीएसओ की सेटिंग आनी चाहिए, तभी आप इस तरह के केस रिजॉल्व कर पाएंगे। चलिए इसको एक बार मैं डीसी को ऑन करता हूँ, ठीक है, और मेरी डीएसओ की तरफ देखते रहिएगा आप, ठीक है। यानी कि ये इस कॉइल पर जो भी सप्लाई बन रही थी, यानी कि ये जहाँ तक मुझे नज़र आ रहा है 1.2, यानी कि रैम की कहीं ना कहीं ये सप्लाई है, ठीक है, क्योंकि स्कीमेटिक है नहीं, स्कीमेटिक नहीं है तो अगर आपको डीएसओ की नॉलेज है तो आप आइडिया लगा सकते हैं कि ये जो वोल्टेज बन रही है कहीं ना कहीं रैम की है। साथ में यहाँ पर एक कॉइल है, इसे भी चेक करते हैं। रखा हुआ है प्रॉप को, और यहाँ पर मैं एक बार डीसी को ऑन करता हूँ, शायद आपको नज़र ना आए तो मैं यहाँ से इस तरीके से, ठीक है, ये देखा आपने। तो यहाँ पे इस कॉइल पे आपने देखा, आपको अगर आप देख पा रहे होंगे मेरी डीएसओ में, तो आपको नॉलेज है अगर डीएसओ की, तो आप इस कॉइल पर देख रहे हैं, इस पर क्या है, 5 वोल्ट बन रही है। अब इसके बाद ये दो कॉइल हमने चेक कर ली। इसके बाद हम आते हैं इस कॉइल पे। इस कॉइल पे कितनी वोल्टेज बन रही है और वोल्टेज नहीं बन रही है, ये भी चेक करेंगे। देन उसके बाद हम चेक करेंगे आगे की कॉइल। ये कॉइल बची है हमारी, उसके बाद ये दो कॉइल बची हैं। चलिए हम डीएसओ को एक बार रीसेट कर लेते हैं और फिर नेक्स्ट इस कॉइल को चेक करते हैं। ठीक है, मैंने इस कॉइल पे रखा हुआ है और मैं बोर्ड को एक बार ऑन करता हूँ। ठीक है, ये कैप्चर नहीं हुई, शायद आई थिंक सही से टच ना हुआ हो। दोबारा से कैप्चर करते हैं। ठीक है, इस पर कुछ तो बना, मतलब इस कॉइल पर भी कुछ वोल्टेज तो बनी। इसके बाद हम चेक करते हैं, हमारी एक और कॉइल है।
ये एक कॉइल है, यहाँ पर चेक कर लेते हैं क्या यहाँ पर कोई वोल्टेज बन रही है। मैं एक बार डीसी को ऑन कर लेता हूँ और यहाँ पर ठीक है, यानी कि ये भी बन रही है। अब इसके बाद हमारी दो ये कॉइल रह गई, ये चार्जिंग की कॉइल है, इसे हमें चेक करने की ज़रूरत नहीं है। एक बार मैं डीएसओ को फिर से रीसेट करता हूँ। ठीक है, इस पर मैंने कॉइल पे कनेक्ट कर ली है अपनी प्रॉप और यहाँ पे देखते हैं, ये नहीं बनी, इसके साथ वाली में देख लेते हैं, ये भी नहीं बनी। एक बार इस साइड आउटपुट साइड में देख लेते हैं। यानी कि अगर मैं आपको बताऊं, दिखाऊं, ये कॉइल, ये कॉइल, ये कॉइल, ये देन ये चार्जिंग है, इसलिए ये नहीं बनेगी अभी। यानी कि मैं अगर इसको सही समझ रहा हूँ, सीपीयू के पास में अगर ये लगी है, दैट मीन्स क्या है, मेरी मेरी आ, क्या है, सीपीयू कोर नहीं बन पा रही है। और मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पर यहाँ पर किसी ने ऑलरेडी अच्छा खासा काम किया है, लेकिन आपको मैं बता दूं, अगर कोर कभी नहीं बनती किसी भी जनरेशन में, चाहे वो फर्स्ट हो चाहे ट्वेल्व थर्टीन, जितनी भी जनरेशन हो, जितनी भी जनरेशन हो, कोर अगर नहीं बन रही है तो आप, मैं अपना एक्सपीरियंस बताता हूँ, अगर आपकी कोर नहीं बन रही है तो आप डायरेक्ट कोर की आईसी पे मत भिड़िए। कोर की आईसी पे जब भी भिड़ेंगे तब भी आपको क्या होगा, वीसीसी मिलेगा, अनेबल भी मिलेगा, डेटा क्लॉक का जो पुलअप है वो भी मिलेगा, सब कुछ मिलेगा, लेकिन कोर नहीं बनेगी। क्यों? क्योंकि बैकएंड का नहीं चेक करते। अभी मैंने आपको यहाँ पर दिखाया, ये जितनी भी कॉइल हैं इन पे सब पे वोल्टेज है, लेकिन वोल्टेज होने के साथ आपको कोर बने उसके लिए क्या होगा, आपकी यहाँ पर ये देख सकते हैं, अगर मैं आपको यहाँ दिखाऊं, ये दो लोड स्विच लगे हुए हैं, इसको वीएस सप्लाई भी कहते हैं, कुछ लोग लोड स्विच भी कहते हैं, जो कि 14 नंबर पिन की आईसी लगी रहती है। मतलब इधर 3.3 तो इधर भी 3.3, इधर भी 3.3, इधर भी 3.3। आपको कोर बनने से पहले हमेशा याद रखिएगा, जब भी कोर ना बने, क्योंकि आजकल मैं देख रहा हूँ जितने भी लेटेस्ट जनरेशन के बोर्ड हैं उनमें एक समस्या बहुत आती है, कोर नहीं बनती है। आईसी बदल लेते हैं, रजिस्टर बदल लेते हैं, बायोस कर लेते हैं, सीपीयू को हीट कर लेते हैं, लेकिन फिर भी कोर नहीं बनती। कहीं ना कहीं मिस्टेक होती है, कहीं ना कहीं कुछ गलतियां हम करते हैं। तो मैं भी यहाँ पर अगर आपको दिखाऊं तो आपने देखा कि कोर नहीं बन रही है। अब मैं भी अगर भिड़ जाऊं कि आईसी बदल लूं, आईसी की रिक्वायरमेंट चेक करूं, मुझे पता है सभी रिक्वायरमेंट ऑल ओवर सब फिल मिलती है, फिर भी कोर नहीं बनती।
हालांकि इस केस में सीपीयू नहीं ख़राब है, फिर भी लोग कहते हैं चलो सीपीयू ख़राब। चलिए चेक करते हैं ये वीएस की सप्लाई, ये हमारी दोनों साइड प्रॉपर बन रही है या नहीं। चलिए डीएसओ को कनेक्ट करता हूँ एक बार फिर से, और यहाँ पे डीसी को भी कनेक्ट कर लेता हूँ। चलिए मैंने प्रॉप को कनेक्ट कर लिया है। मुझे नहीं पता कि इन ये तीन की लाइन है या पाँच की है। मैंने अभी इनपुट साइड में प्रॉप को रखा है। चलिए मैं एक बार बोर्ड को ऑन करता हूँ। ठीक है, आपने देखा यहाँ पर ये सप्लाई इनपुट में बन रही है। आईसी के दूसरे पॉइंट पे चेक कर रहा हूँ मैं। ठीक है, ये भी बन रहा है। अब मैं इसके आउटपुट में चेक करूँगा। अब मैंने इसके आउटपुट में रखा है और फिर चेक करते हैं। ठीक है, आउटपुट में भी बन रहा है। एक बार दूसरे पॉइंट पे चेक कर रहे हैं हम। एक मिनट, सही से लगी नहीं है शायद प्रॉब। ठीक है, अभी ठीक लग गई है आई थिंक। एक सेकेंड, इस बात का ध्यान रखें, बड़ी केयरफुली से काम करना पड़ता है। अगर जरा सी भी चूक हुई तो सीपीयू डैमेज हो जाएगा। ठीक है, चलिए, ठीक है, ये भी बन रही है। ठीक है, एक लोड स्विच यहाँ पर लगा है, इस पर भी चेक करते हैं। ठीक है, ये भी बन रही है, यानी कि पाँच वोल्टेज है लगभग। ठीक है, ये भी बन रही है। साथ में इसके दूसरे पॉइंट पे हम चेक करते हैं। इसके दूसरे पॉइंट पे हम चेक कर रहे हैं। ठीक है, ये भी बन रही है। अब हम इसके आउटपुट में चेक करेंगे। अब मैंने इसके आउटपुट में रखा है और यहाँ पर चेक करते हैं। आप मेरी डीएसओ पे देख रहे हैं कि जो आउटपुट में पाँच वोल्ट थी वो कहीं ना कहीं आउटपुट में वो प्रॉपर नहीं बन रही है, यानी कि बनने की कोशिश की लेकिन वो नीचे की तरफ ड्रॉप डाउन हो गई, यानी कि हमें पाँच वोल्ट की आउटपुट में कहीं ना कहीं दिक्कत है। तो चलिए, जैसा कि मैं हर बार की तरह आपको बताता हूं कि वोल्टेज अगर नहीं मिल रही है तो या तो रिक्वायरमेंट की दिक्कत या फिर मेरी शॉर्टिंग। तो चलिए, पहले हमें इस तरफ प्रॉपर वोल्टेज नहीं मिल रही है तो एक बार जल्दी से इम्पिडेंस ले लेते हैं आउटपुट के। यहाँ पर ये लोड स्विच लगा हुआ है, यानी कि जो लोड आईसी है वो मेरी आउटपुट में कहीं ना कहीं क्या हो रहा है, प्रॉपर वोल्टेज नहीं जा पा रही है। ठीक है, तो यहाँ पर इम्पिडेंस ले लेते हैं एक बार।
ठीक है, यानी कि आउटपुट में क्या है, मेरे शॉर्टिंग है, जिसके कारण से क्या हो रहा है, बोर्ड ऑन तो हो रहा है लेकिन ऑफ हो जा रहा है। और यहाँ पर जो पाँच वोल्ट यहाँ आ रही थी वो प्रॉपर पाँच वोल्ट यहाँ ट्रांसफ़र नहीं हो रही है। अब अगर मैं जंपर करूँ तो मेरी क्या होगी, ये वोल्टेज को भी बैठा देगा। याद रखिएगा, जब भी आपको वोल्टेज नहीं मिले तो आप डायरेक्ट ट्यूज़र ना करें, पहले उसका इम्पिडेंस ले, अगर वो हाई है तब आप ट्यूज़र कर लीजिए। तो चलिए, यहाँ पर शॉर्टिंग है तो हम एक बार क्या करेंगे, डीसी सप्लाई को इंजेक्ट करेंगे और देखेंगे कौन सा एरिया मेरा हीट हो रहा है। ये तो कंफर्म है कि ये पाँच वोल्ट की लाइन है, तो मुझे पाँच वोल्ट तक का जंपर कनेक्ट करना पड़ेगा। मैंने यहाँ पे आउटपुट में जहाँ वोल्टेज नहीं मिल रही थी वहाँ पे जंपर पुट कर लिया है, यहाँ पे ग्राउंड भी कनेक्ट कर लिया है, मेरी डीसी जो है जीरो पे कनेक्ट कर दी है। अब मैं इसको ऑन करके धीरे धीरे इसका एम्पेयर बढ़ाऊंगा। आई थिंक ठीक है, ये दो वोल्ट के करीब एम्पेयर ले गया। अब यहाँ पे हल्का हल्का फिंगर लगा के टच करके आपको देखना होगा कि कौन सा कंपोनेंट हीट हो रहा है। जो कंपोनेंट हीट हो रहा है दैट मीन्स वो कहीं ना कहीं ख़राब हो चुका है। ठीक है, इधर कुछ गर्म होता हुआ नज़र आ रहा है मुझे, इसे हटा देते हैं एक बार। ध्यान से करना होता है इस काम को, कहीं पर अगर हल्की सी भी गलती हुई तो आपका सीपीयू जा सकता है। यहाँ पर थोड़ा सा कुछ गर्म होता हुआ नज़र आ रहा है, तो मैं इसको हटा देता हूँ और एक बार अपने लेंस की मदद से देखता हूँ। ठीक है, मुझे एक कैपेसिटर यहाँ पर नज़र आया है जो कि डैमेज लग रहा है, एक बार उसे हटाकर चेक करेंगे क्या मेरा जो लो इम्पिडेंस था वो सही हुआ है या नहीं। याद रखिएगा, लास्ट क्लास से लास्ट शायद में मैंने बताया था, जब भी आपको अगर ज़ीरो वोल्टेज, अगर किसी इम्पिडेंस में ज़ीरो आ रहा है तो आपको समझ जाना चाहिए कि कहीं ना कहीं मेरा कैपेसिटर कोई शॉर्ट हो गया है। ठीक है, ये मैंने यहाँ पर निकाल के रख दिया है, ये रहा, आपको नज़र आ रहा होगा, बहुत छोटा सा कैपेसिटर है, फॉल्टी है। ठीक है, अब मैं जल्दी से एक बार क्या करूँगा, इसके इम्पिडेंस वापस से ले लूँगा, क्या मेरे इम्पिडेंस सही हुए हैं या नहीं, देख लेते हैं एक बार। अगर मेरा इम्पिडेंस सही हो गए हैं तो मेरा बोर्ड जो है चल जाना चाहिए। ठीक है, इम्पिडेंस सही हो गए हैं, यानी कि कहीं ना कहीं वो कैपेसिटर शॉर्ट था इसमें।
हालांकि इस मदरबोर्ड का ना तो स्कीमेटिक है ना ही बोर्ड व्यू है, लेकिन आपको मैं बता दूं, अगर आपके पास नॉलेज है, एक्सपीरियंस है, तो आप इस तरह के बोर्ड बिना स्कीमेटिक, बिना बोर्ड व्यू के भी कर सकते हैं। मेरे पास ना तो इसका स्कीमेटिक है ना ही बोर्ड व्यू है, लेकिन हमें काम करते करते आइडिया हो चुका है कि कैसे कैसे सीक्वेंस चलते हैं। तो आपने देखा मैंने किस तरीके से इसकी आउटपुट की जो शॉर्टिंग थी वो एक ही सेकंड में निकाल दी। तो चलिए एक बार इसकी पावर कनेक्ट कर लेते हैं और देखते हैं क्या हमारा मदरबोर्ड ऑन हुआ है या नहीं। आ, मैं डीसी को एक बार उन 19 पे कनेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, 19 हो गया है, ओके। और यहाँ पर सीपीयू की हीट सिंक भी लगा ही लेते हैं। जो ट्रिपिंग के केसेस होते हैं ना, बड़े टिपिकल होते हैं, ऑन होके ऑफ होना। मैं आपको बता दूं बहुत आसान नहीं है इस तरह के केसेस को सॉल्व करना, लेकिन अगर आपको नॉलेज है डीएसओ की तो डीएसओ से काफ़ी हद तक केसेस निकाल सकते हैं। ये केसेस तो था कोर नहीं बन रही थी, कुछ केसेस ऐसे भी आते हैं जो कि कोर भी बन रही होगी और फिर भी ऑन होके ऑफ हो रहा होगा। उस तरह के केस कैसे सॉल्व करते हैं वो आप हमारी ऑनलाइन क्लासेस में सीख सकते हैं या फिर मेरी ऑफलाइन क्लासेस को ज्वाइन करके सीख सकते हैं उस तरह के केसेस को कैसे रिजॉल्व किया जा सकता है। लेकिन आपको डीएसओ ज़रूर होना चाहिए भाई। रिपेयर करते समय अगर आपके पास डीएसओ नहीं है तो पॉसिबल नहीं है कि आप बोर्ड रिपेयर कर पाएँ। चलिए मैं एक बार रैम भी कनेक्ट कर ही लेता हूँ, बार बार क्या कनेक्ट करूँगा, नहीं आएगा तो नहीं आएगा, आ जाएगा तो आ ही जाएगा। एक बार माउस भी यहाँ लगा लेता हूँ और ये आपका यहाँ पे कनेक्ट कर दिया। ठीक है, माउस भी कनेक्ट कर लिया है और यहाँ पर डीसी मैंने कनेक्ट कर दिया और मैंने डीसी को यहाँ पर ले लिया है। चलिए बोर्ड को ऑन करते हैं और मेरी डीसी की तरफ ध्यान से देखिएगा क्या मेरा बोर्ड ऑन हुआ है प्रॉपर या नहीं। बोर्ड ऑन हो चुका है, केवल एक सिंगल छोटे से कैपेसिटर की वजह से। आप देखिए यहाँ पर डिस्प्ले अभी नहीं आया, दिखाता हूँ। ठीक है, ऑफ हो गया है, कोई बात नहीं, दोबारा से ऑन हो जाएगा। ठीक है, ऑन हुआ। ये डेल वाली जो रीस्टार्ट वाली कंडीशन हुआ करती थी वो कहीं ना कहीं एचपी में आ चुकी है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये बोर्ड में प्रॉपर डिस्प्ले आ चुका है। बंद करके एक बार चेक कराता हूँ मैं आपको। ऑफ हो गया है।
तो आपने देखा किस तरीके से मैंने इसको बिना स्कीमेटिक, बिना बोर्ड व्यू और इसको कैसे रिपेयर किया। और आपने ये भी देखा कि डीएसओ की मदद से कैसे मैंने डायग्नोस किया कि इस लाइन में यहाँ दिक्कत है। नॉर्मली आप भी इस तरीके से बोर्ड को रिपेयर कर सकते हैं, आप अपने आप को अपडेट कर सकते हैं हमसे जुड़कर, हमसे ऑनलाइन क्लास या ऑफलाइन क्लासेस लेकर। अगर मेरी ये वीडियोस पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस तरह के लेटेस्ट जनरेशन के जो बोर्डेज हैं वो आपको जल्द से जल्द अपडेटेड मिलते रहें। Thank you.